Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. जैसा कि मैं डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ, चाहे आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हों, हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रैक्टिस डेली बेसिस पे हो रहा है, चाहे मध्य प्रदेश वर्ग टू हो, UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC tre4, all physical education competition के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। जैसा कि किसी ने कमेंट किया था कि पांच ऑप्शन वाले क्वेश्चंस बनाइए बीपीएससी के अकॉर्डिंग, तो दोस्तों पांच ऑप्शन वाले भी बनाऊंगी, बस धैर्य रखिए, सभी चीज़ें आपको कराया जाएगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, वॉलीबॉल में दोनों पोलों के बीच की दूरी कितनी होती है? What is the distance between two poles in volleyball? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि वॉलीबॉल जो ग्राउंड होता है अठारह गुणे नौ मीटर होता है और इसके लाइन की मोटाई पाँच सेंटीमीटर होती है। कोर्ट के बाहर की ओर खाली जगह चारों ओर तीन मीटर पोल एडजस्टेबल होता है। पोल सफ़ेद रंग का होता है। जो पोल होता है उसकी ऊंचाई two point five five metre होती है एंड जो है साइड लाइन से पोल की जो दूरी होती है एक मीटर होती है और पोल से पोल की दूरी ग्यारह मीटर होती है। ठीक है, तो उसकी चौड़ाई नौ मीटर है और साइड लाइन से एक एक मीटर दूर होगा तो नौ अदू ग्यारह यानी कि ग्यारह मीटर होती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसमें नेट लगा होता है तो नेट की ऊंचाई पुरुषों के लिए two point four three metre and महिलाओं के लिए two point two four metre होती है। नेट की चौड़ाई वन मीटर होता है एंड नेट की लंबाई नाइन पॉइंट फाइव जीरो से एक मीटर होता है। एंड नेट की ऊपरी पट्टी की चौड़ाई सेवन मीटर एंड निचले पट्टी की चौड़ाई फाइव मीटर होती है। किनारे की चौड़ाई फाइव मीटर। किनारे पर पाँच सेंटीमीटर चौड़ी सफ़ेद रंग की कैनवास लगी होती है। इस प्रकार की कैनवास खड़े रूप में जहाँ पर एंटीना लगाया जाता है लगी होती है। दोस्तों वॉलीबॉल में एंटीना लगाया जाता है जिसकी लंबाई वन एट्टी होता है, यानी कि एक मीटर अस्सी सेंटीमीटर, यानी कि एक सौ अस्सी सेंटीमीटर, जिसमें से उसका व्यास एक सेंटीमीटर होता है, जिसमें एक मीटर नेट में तथा अस्सी सेंटीमीटर ऊपर नेट के ऊपर निकली रहती है, जो लाल व सफ़ेद दो रंगों का होता है। दस सेंटीमीटर लाल और दस सेंटीमीटर सफ़ेद से रंगा होता है। टोटल लंबाई होता है वन पॉइंट एट जीरो मीटर और नेट में कितना होता है एक मीटर और नेट से ऊपर कितना होता है अस्सी सेंटीमीटर। दोनों चीज़ें याद रखिएगा। जो नेट के वर्गाकार खाने होते हैं वो दस बाई दस सेंटीमीटर का होता है। कुल एक हज़ार खाने होते हैं। वॉलीबॉल के बॉल का वजन दो सौ साठ से दो सौ अस्सी ग्राम होता है और गेंद की परिधि पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर होता है। हवा का दबाव जीरो पॉइंट फोर एट से ज़ीरो पॉइंट फाइव टू किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। एंड खिलाड़ियों की संख्या कुल बारह होती है, खेलने वाले खिलाड़ी छः होते हैं, छः स्थानापन्न होते हैं। तो सभी चीज़ें मैंने मेन मेन पॉइंट इसमें बता दिया। इसमें पाँच सेट में खेला जाता है, चार सेट पच्चीस अंक का और पांचवा सेट पंद्रह अंक का होता है। पहले तीन सेटों के मध्य दो मिनट का अवकाश दिया जाता है, चौथे या पांचवें के मध्य सेट के मध्य पाँच मिनट का अवकाश दिया जाता है। वॉलीबॉल में टाइम टाइम आउट जो होता है, एक टीम को एक सेट में दो टाइम आउट तीस तीस सेकेंड का मिलता है दोस्तों, जो खेल रुकने और सर्विस ब्रेक होने पर दिया जाता है। छः खिलाड़ी बदले जा सकते हैं। टेक्निकल टाइम आउट जो है साठ सेकेंड का होता है। इसमें दो रेफरी होते हैं, प्रथम और द्वितीय, और चार रेखा निरीक्षक, एक स्कोरर होता है। इसमें आधारभूत सर्विस कौशल यानी स्किल होते हैं, under hand service, over hand service, tennis service, round arm, floating service and jump. And passing में आपका over hand passing, under hand passing, jump and pass, forward drive advance, side roll कर दोनों हाथों से पास करना, एक हाथ से पास करना, अप्रोच, उंगलियों की ऊपरी किनारों से बॉल को दूसरे पाले में डालना, स्पाइकर यानी स्मैश, शरीर के घुमाकर स्मैश करना, हाथ को घुमाकर स्मैश करना, छोटे पास करना, स्मैश करना, single block, double block, triple block and अचानक किए गए स्मैश का डबल ब्लॉक, ये सभी चीज़ें आपको वॉलीबॉल में मेन मेन पार्ट मैंने बता दिया, ठीक है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, भोजन में ऊर्जा का मुख्य साधन कौन है? What is the main source of energy in food? आप सबको पता है दोस्तों कि जो आपका भोजन को, पोषक तत्वों को हमारे शरीर के कार्य के आधार पर तीन भागों में डिवाइड किया गया है। प्रथम भाग जो है ऊर्जा प्रदान करने वाला, जिसमें कार्बोहाइड्रेट एंड वसा आता है। दूसरे में शरीर का निर्माण, मांसपेशियों का निर्माण, ऊतकों का निर्माण, टूट फूट का मरम्मत करने वाले, जिसमें आपका प्रोटीन होता है। तीसरा प्रकार है जो शरीर की रक्षा करने वाले, इम्यूनिटी पावर देने वाले, तो खनिज और विटामिन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो मुख्य ऊर्जा का स्रोत होता है कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि इंस्टेंट एनर्जी ऑफ सोर्स होता है, क्योंकि जो हमारा कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन होता है एक ग्राम में फोर पॉइंट वन कैलोरी देता है ऊर्जा, जो हमारा वसा यानी फैट होता है नाइन पॉइंट वन कैलोरी देता है। तो वसा नाइन पॉइंट वन कैलोरी जरूर देता है, लेकिन उसको पचने में, ऊर्जा बनने में छः घंटा का समय लग जाता है, जबकि कार्बोहाइड्रेट चार घंटा का समय लगता है। हमारे आमाशय में तीन से चार घंटा भोजन रहता है, तो तुरंत ऊर्जा देने वाला सोर्स होता है हमारा कार्बोहाइड्रेट, इसलिए भोजन में ऊर्जा का प्रमुख साधन कहा जाता है कार्बोहाइड्रेट को।
क्वेश्चन नंबर तीन है, कितने मीटर की दौड़ में हिट्स की आवश्यकता नहीं होती? दोस्तों जिसमें स्प्रिंट दौड़ होते हैं सौ, दो सौ, चार सौ मीटर दौड़, चार सौ गुणे चार सौ रिले रेस एंड चार गुणे चार सौ मीटर रिले रेस, इसमें जो है हिट्स की आवश्यकता होती है और चार सौ मीटर से ऊपर जितने भी दौड़ होती है उसमें हिट्स की आवश्यकता नहीं होती है। यहाँ पे दस हज़ार मीटर दौड़ आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, एथलेटिक्स में अर्जुन पुरस्कार विजेता हैं। तो दोस्तों यहाँ पे प्रवीण कुमार, बहादुर सिंह, अश्विनी नचप्पा उपरोक्त सभी एथलेटिक्स में अर्जुन पुरस्कार विजेता हैं। जैसे कि एथलेटिक्स में प्रवीण कुमार को उन्नीस सौ सड़सठ में अर्जुन पुरस्कार दिया गया, बहादुर सिंह को उन्नीस सौ पचहत्तर में, अश्विनी नचप्पा को उन्नीस सौ अट्ठासी में अर्जुन पुरस्कार दिया गया। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कंकाल मसल्स यानी इसके स्केलेटल मसल्स द्वारा प्रत्येक centimetre square cross sectional area द्वारा कितनी मात्रा में तनाव आरोपित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है तीन से चार केजी तनाव आरोपित किया जाता है। कंकाल पेशियाँ यानी कि स्केलेटल मसल्स एक निर्धारित विस्तार, दिशा और संकुचन बल के प्रति अनुकूलित होती हैं और इसी के अनुरूप गति एवं प्रचलन में योगदान देती हैं। इसमें एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट होता है, जिसमें एक्टिन फिलामेंट्स के मायोसिन फिलामेंट पर फिसलने से मसल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अस्थियों के कार्य हैं। What is the functions of bone? तो दोस्तों जितने भी हमारे आंतरिक अंग हैं, कोमल कोमल, चाहे हमारा हार्ट हो, हमारा फेफड़े लंग्स हो, किडनी हो, आमाशय हो, छोटी आंत बड़ी आंत, सभी चीज़ें जो है हड्डियों के बाहरी आवरण के कारण ही सुरक्षित रहते हैं। तो ये सुरक्षा प्रदान करता है हमारे आंतरिक कोमल अंगों की, क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। और अन्य क्या कार्य है, हमारे शरीर को सहारा प्रदान करता है, ढांचा प्रदान करता है, आकृति प्रदान करता है, उत्तोलक का कार्य करता है, खनिजों का भंडार करता है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करता है। जैसे कि हमारे जो लंबी अस्थियाँ होती हैं जिसमें बीच में खोखला भाग होता है जिसे हम हैवर्सियन नाल कहते हैं, उसमें बोन मैरो होता है जो रक्त का निर्माण करता है एंड मांसपेशियों को सहारा देता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से कौन सा खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत को सम्मिलित नहीं करता है? तो which of the following sports does not incorporate the principle of training. दोस्तों जैसा कि इसमें भार का प्रोग्रेशन, प्रोग्रेशन ऑफ वेट, लगातार कंटिन्यूअस प्रशिक्षण चक्र, चक्र साइकिल ऑफ ट्रेनिंग, ये सभी चीज़ें प्रशिक्षण के सिद्धांत यानी कि स्पोर्ट ट्रेनिंग के सिद्धांत हैं, बट इकोनॉमी ऑफ मोमेंट्स नहीं हैं।
दोस्तों स्पोर्ट ट्रेनिंग के सिद्धांत में आपका principle of warming up and cooling down and continuity and overload का सिद्धांत, individual differences and active participation and special and general and specific preparation and विशेषता का सिद्धांत एंड रेस्ट एंड रिकवर का सिद्धांत एंड साइक्लिसिटी चक्रीयता का सिद्धांत, वैरायटी यानी कि विविधता का सिद्धांत, प्रोग्रेशन यानी प्रगति क्रम का सिद्धांत, इंजूरिंग रिजल्ट यानी कि परिणाम प्राप्ति का सिद्धांत आदि सभी चीज़ें आता है। स्पष्टता का सिद्धांत, योजनाबद्ध एवं क्रमबद्ध ट्रेनिंग का सिद्धांत, ये सभी चीज़ें स्पोर्ट खेल प्रशिक्षण के सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं, जो मैंने आपको खेल प्रशिक्षण के Playlist में जाइए ये सभी चीज़ें मैंने बताया हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट है, मांसपेशी तंतु के संकुचन एलिमेंट कॉन्ट्रैक्टाइल एलिमेंट को क्या कहा जाता है? तो कॉन्ट्रैक्टाइल एलिमेंट को कहा जाता है मायोफाइब्रिल, जो आपका रॉड जैसी संरचना होती है। जैसे कि आप ये आपका हो गया मांसपेशी, ठीक है, और इसके बाहरी परत को हम एपीमाइसियम कहते हैं। फिर इसी में से बहुत सारे फाइबर निकले रहते हैं, ठीक है। तो उसमें इस, इस, इस वाले बंडल को जो समूह फाइबर के समूह होते हैं उसको ढका रहता है, इसको बाहरी परत को एपीमाइसियम, ठीक है। उसके बाद इसको पेरीमाइसियम फाइबर समूह को, और प्रत्येक फाइबर को एंडोमाइसियम ढका रहता है। जो फाइबर होता है रॉड जैसे संरचना ऐसे ऐसे करके ये जो होती है ये आपका संकुचित होती हैं, इसलिए इसको कॉन्ट्रैक्टाइल एलिमेंट यानी सिकुड़ा हुआ तत्व होता है जो मायोफाइब्रिल होता है। जो एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट होता है, इसमें जो एक्टिन फिलामेंट होता है मायोसिन पर फिसलने से मसल्स जो है वो कंट्रैक्ट होती है। अगर दोस्तों यहाँ पे मायोफाइब्रिल नहीं होता, सार्कोमियर होता, तो वही आपका राइट आंसर हो जाता। तो क्वेश्चन के हिसाब से आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मांसपेशियों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? Which protein is found in muscles? तो दोस्तों इसमें एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन पाया जाता है। जो एक्टिन फिलामेंट होता है वो थिक फिलामेंट होता है, थिन यानी पतला होता है, और मायोसिन जो होता है वो थिन होता है, थिक होता है, ठीक है। एक्टिन थिन यानी पतला होता है, मायोसिन थिक यानी मोटा होता है, ठीक है। तो मैं आपको उसको अच्छे से समझाऊंगी। ये आपका मोटा वाला लाइन हो गया मायोसिन, ठीक है, और ये पतला लाइन हो गया आपका एक्टिन, ठीक है। तो आपको इस तरीके से होता है कि एक्टिन जो है एंड मायोसिन, ये दोनों मिलकर के मसल्स को कंट्रैक्ट करती हैं। तो बीच वाला जो मोटी लाइन है वो मायोसिन है, ठीक है, और इसी पे एक लाइन कट करती है जिसे हम जेड लाइन कहते हैं, इसे जेड लाइन कहते हैं, ठीक है। दोनों जेड लाइन के बीच के स्थान को हम सार्कोमियर कहते हैं। तो ये जेड लाइन है आपका, यहाँ से एक लाइन आएगा जिसे हम आई बैंड कहते हैं, ठीक है, आई बैंड जो केवल एक्टिन फिलामेंट में उपस्थित होता है। ये जो है आपका होता है ए बैंड जो एक्टिन और मायोसिन दोनों फिलामेंट में उपस्थित होता है। यहाँ पे बीच में एक लाइन होती है एम लाइन, ठीक है, इसको हम एच जोन भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मायोसिन होता है उसके साथ एटीपी भी रहते हैं। मायोसिन के साथ क्या होते हैं, एटीपी भी रहते हैं। जैसे कि ये आपका मायोसिन हो गया, इसमें बहुत सारे हेड रहते हैं निकले हुए। जब एक्टिन आता है यहाँ पे तो एक्टिन इसको, एक्टिन में गैपिंग होता है तो अपनी तरफ खींचता जाता है, खींचता जाता है, तो इसी से मांसपेशी जो है वो कंट्रैक्ट होती है। तो एक्टिन का मायोसिन फिलामेंट से फिसलने पर पैटर्न जो है कंट्रैक्ट होती है। तो यहाँ पे जो है I, I band, A band, I band, H zone, M line, Z line होता है। तो आई बैंड जो होता है जिसमें सिर्फ एक्टिन यानी कि थिन फिलामेंट प्रेजेंट होता है, एंड जो ए बैंड होता है उसमें एक्टिन और मायोसिन दोनों फिलामेंट प्रेजेंट होता है। जो एच जोन होता है जिसमें सिर्फ मायोसिन फिलामेंट उपस्थित होता है। जो एम लाइन होता है बीच में केवल मायोसिन प्रेजेंट होता है जिसे रेड लाइन कट करती है। जो जेड लाइन होता है वो एक्टिन की बीच में एक जिग जैग लाइन एक्टिन की लाइन कट करती है जिसे जिग जैग लाइन या जेड लाइन कहते हैं। और दो जेड लाइनों के बीच जो स्थान होती है एक्टिन और मायोसिन का उसे हम सरकोमियर कहते हैं। यानी संकुचन के समय दो लाइन यानी कि एक दूसरे के पास आ जाती हैं, दोनों एक्टिन जो है दोनों जेड लाइन एक दूसरे के पास आ जाती हैं, ठीक है। इस प्रकार पेशी का कार्यात्मक यानी फंक्शनल इकाई जो होता है मायोफाइब्रिल और संकुचनशील इकाई यानी कि कंट्रेक्टाइल यूनिट जो होता है वो सार्कोमियर होता है। तो यहाँ पे एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट पाया जाता है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है, खेल प्रशिक्षण की एक माइक्रो साइकिल की अवधि कितनी होती है? The duration of micro cycle of sports training. तो दोस्तों ट्रेनिंग साइकिल को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, macro cycle, meso cycle and micro cycle. जो माइक्रो साइकिल होता है सबसे बड़ा ट्रेनिंग साइकिल होता है तीन से बारह महीने का यानी एक साल का, जिसे हम ट्रेनिंग योजना भी कहते हैं।
यानी कि यहाँ पे बारह महीना आपका राइट आंसर हो जाएगा। और दूसरा जो साइकिल होता है मेजो साइकिल होता है, जिसे हम तैयारी काल, मासिक ट्रेनिंग चक्र या मासिक चक्र या अवस्थन चक्र भी कहते हैं, जो तीन से छः सप्ताह यानी एक से डेढ़ माह का होता है। तीसरा होता है माइक्रो चक्र, जिसे सूक्ष्म अवधि या साप्ताहिक योजना या सबसे छोटा चक्र कहते हैं, जो तीन से दस दिन या एक सप्ताह का होता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि वाटर पोलो मैच में गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? The height of the goal post in water polo match. तो दोस्तों गोल पोस्ट की ऊंचाई जो है वाटर पोलो में कितनी होती है? तो वाटर पोलो में गोल पोस्ट की जो ऊंचाई होती है वो तीन मीटर होती है। कितनी होती है? तीन मीटर। तो वाटर पोलो में जो होती है गोल पोस्ट की ऊंचाई तीन मीटर होती है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। एंड गोल की पानी में ऊंचाई नब्बे सेंटीमीटर, गोल की गहराई दो two point four zero metre होती है, पानी का तापमान पच्चीस से छब्बीस सेंटीमीटर, पानी की गहराई जो होती है one point eight zero metre होती है। एंड मैदान की माप वाटर पोलो की तीस गुणे बीस मीटर होती है और चालीस गुणे बीस आपका होता है हैंडबॉल का, इसको भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, संक्रामक रोग का प्रसार कैसे होता है? तो दोस्तों प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से एक जीव से दूसरे जीव के में जो फैलता है उसे हम संक्रामक रोग कहते हैं। या वायु के द्वारा, जल तथा भोजन के द्वारा, कीड़ों के द्वारा, इन सभी के द्वारा फैलता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व गर्मी एवं ताकत प्रदान करता है? Which of the following nutrition provides heat and strength. तो दोस्तों वह गर्मी यानी ताकत प्रदान करता है, एनर्जी प्रदान करता है कार्बोहाइड्रेट्स। या सहनशीलता यानी कि ज़्यादा लंबे समय तक जो क्रियाएं होती हैं एरोबिक क्रियाओं के लिए कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा आवश्यकता होती है। एंड अनएरोबिक क्रिया जो मसल्स बिल्ड करने वाला बॉडी बिल्डर गेम होता है उसमें प्रोटीन की ज़्यादा आवश्यकता होती है। कार्बोहाइड्रेट को इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी कहा जाता है, प्रोटीन को बॉडी बिल्डिंग फूड कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, आयरन किस खाद्य सामग्री में उपलब्ध है? दोस्तों अंडे और मांस, पनीर, हरी सब्जियां, इन सभी में उपलब्ध है, लेकिन सबसे ज़्यादा हरी सब्जियों में पाया जाता है। तो यहाँ पे ये इनमें से सभी ऑप्शन राइट होगा, बट यहाँ पे बुक में उन्नीस हरी सब्जियाँ दिया हुआ है, बट यहाँ सभी में पाया जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा पूछेगा तो हरी सब्जियों में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्न में से बॉल कौन वॉलीबॉल का मूलभूत कौशल है? अभी जस्ट मैं बताई, over hand pass, under hand pass, under dribbling, over hand service, floating service, ये सभी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे ओवर हेड आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा और सभी दूसरी चीज़ की है, dribbling, rolling pass, push pass, ये हॉकी में संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, पुरस्कार एवं दंड किस किस नियम का प्रतिरूप है? तो दोस्तों, जैसे कि थॉर्नडाइक ने सीखने के मुख्य नियम के अंतर्गत लॉ ऑफ रेडीनेस यानी तत्परता का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज यानी कि अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट यानी प्रभाव का नियम बताया है। जिसमें से उन्होंने लॉ ऑफ रेडीनेस यानी कि तत्परता का नियम, जिसे हम तैयारी का नियम, माइंडसेट का नियम भी कहते हैं, यानी कि जो सीखने वाला है मानसिक रूप से तैयार है या नहीं, या उसकी रुचि है उसमें कि नहीं, यानी कि इसमें जैसे वार्मिंग अप आ जाता है, हम तैयार करते हैं पहले बॉडी को तब हम खेल खेलते हैं। और दूसरा होता है लॉ ऑफ एक्सरसाइज यानी अभ्यास का नियम, जब आप तैयार हो गए करने के लिए तो उसको प्रैक्टिस करेंगे, तो अभ्यास का नियम, अभ्यास कुशल बनाता है, practice makes a man perfect. तो अभ्यास का नियम दो प्रकार का इन्होंने बताया, उपयोग अनुपयोग का नियम, law of use, law of disuse, यानी सीखे गए कार्य का नियमित रूप से उपयोग आ, करेंगे तो आप मजबूत यानी बार बार दोहराने से वह अधिक प्रभावपूर्ण या स्थायी बन जाता है। जब डिसयूज यानी अनुपयोग करेंगे, उपयोग करना बंद कर देंगे तो कार्य धीरे धीरे विस्मृत होने लगता है। तीसरा इनका नियम है प्रभाव का नियम, जिसे हम परिणाम, प्रभाव का नियम, परिणाम का नियम या संतोष का नियम, law of effect, law of satisfaction आदि नाम से जानते हैं। संतोष असंतोष का भी नियम कहते हैं, यानी कि जिस चीज़ से हमको संतोष मिलता है उसमें ज़्यादा ऊर्जान्वित हम ऊर्जावान महसूस करते हैं। जैसे कि पुरस्कार अगर हमको मिल रहा है, प्रशंसा मिल रहा है, अगर हम उसमें रुचि है तो हम अच्छे ढंग से करते हैं। अगर जिसमें हम असंतोष का भावना होता है उसमें हम कुंठा कुंठित हो जाते हैं, अच्छे से नहीं कर पाते हैं, उसका प्रभाव अच्छा नहीं होता है, यानी दंड या भय अरुचि है तो उसमें अच्छे से हम कार्य नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे पुरस्कार एवं दंड का रिवार्ड एंड पनिशमेंट का जो सिद्धांत है वो आपका प्रभाव का नियम, option number C right answer हो जाएगा, law of effect. Question number सत्रह है, राउंड रॉबिन प्रतियोगिता को दिया दिया गया नाम है। What is the name given to round robin competition? तो राउंड रॉबिन कंपटीशन को हम लीग किस्म की प्रतियोगिता भी कहते हैं, जो सिंगल लीग और डबल लीग दो प्रकार का होता है। सिंगल लीग और डबल लीग दो प्रकार का होता है और ये इसको लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट कहा जाता है और इसको सर्बिया भाषा में बर्गर सिस्टम भी बोला जाता है। इसको लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट की खोज जानी बर्गर ने किया था, जो सर्बिया के शतरंज खिलाड़ी थे। और लीग या राउंड रॉबिन प्रतियोगिता में प्रत्येक टीम को अन्य सभी टीमों के साथ खेलने का अवसर मिलता है और इसमें एक क्वाड शब्द का प्रयोग किया जाता है। चार खिलाड़ियों और टीमों के मध्य लीग प्रतियोगिता को हम क्वाड कहते हैं। दो प्रकार का होता है लीग, जो सिंगल लीग और डबल लीग होता है। सिंगल लीग में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र N N minus one upon two, double league में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र एन एन माइनस वन होता है। और लीग या राउंड रॉबिन टूर्नामेंट में फिक्सचर डालने की तीन विधियाँ होती है, cycle, tabular and staircase method.
क्वेश्चन नंबर अठारह है, ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला का नाम बताइए। Name of the women who has won the most medal in Olympic. तो दोस्तों वो है आपकी लैरिसा लैटिना। लैरिसा लैटिना जो है ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली महिला है, जो उन्नीस टोक्यो जापान में अठारह पदक जीती, जिसमें से नौ स्वर्ण, पाँच रजत रजत और चार कांस्य पदक इन्होंने जीता और जो आज भी कायम है। ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाली हैं। इन्होंने व्यक्तिगत रूप से चौदह पदक और संयुक्त संयुक्त रूप से चार पदक जीते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, जब मांसपेशी कमजोर, छोटी और शक्ति में कम हो जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? दोस्तों when muscles become weak, short and lose strength it is called. तो दोस्तों इसको हम कहा जाता है ऑट्रॉफी। ठीक है, ये अनुवांशिक भी होता है, इसलिए अनुवांशिक शब्द का प्रयोग करेगा तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि BPSC TRE टू में पूछा हुआ था। ठीक है, तो यदि आप नियमित व्यायाम के कारण मांसपेशियों में वृद्धि होती है, शक्ति में वृद्धि होती है, तो उसे हम हाइपरट्रॉफी कहते हैं। और इसके विपरीत जब व्यायाम के अभाव के कारण या अनुवांशिक के कारण पेशियाँ कमजोर हो जाती हैं, छोटी हो जाती हैं, शक्ति में कम हो जाती है, तो इसे हम ऑट्रॉफी या डिस्ट्रॉफी कहते हैं। याद रखिएगा दोनों चीज़ें, ऑट्रॉफी या डिस्ट्रॉफी। क्वेश्चन नंबर बीस है, फास्ट ब्रेक शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? The term fast break is used in which sports. दोस्तों फास्ट ब्रेक शब्द का प्रयोग जो है वह बास्केटबॉल में किया जाता है। बास्केटबॉल जो फास्ट ब्रेक अथवा आक्रमण शब्द का प्रयोग बास्केटबॉल में किया जाता है। आक्रमण की इस शैली में विरोधी की रक्षा पंक्ति को तेजी से भेदने का प्रयास किया जाता है। आक्रमण की शीघ्रता ही इसका मुख्य आधार होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, प्रोटीन किसको मजबूत बनाता है? तो अभी मैं जस्ट बताई हूँ, जो अनएरोबिक क्रिया होती है, मसल्स बिल्ड करने वाली क्रिया होती है, प्रोटीन को हम बॉडी बिल्डिंग फूड कहते हैं, इसलिए यह पेशी ऊतक को मजबूत बनाता है। प्रोटीन किसको मजबूत बनाता है? पेशी ऊतक को, क्योंकि हमारे शरीर के निर्माण कार्य में ये सहायता होता है। प्रोटीन हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं, बालों और नाखूनों का निर्माण करता है तथा साथ ही यह हार्मोनों को संश्लेषण में भाग लेता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, हृदय के किस भाग से रक्त शरीर के विभिन्न भागों के लिए प्रवाहित होता है? From which part of the heart heart does blood flow different parts of the body. तो दोस्तों जो हृदय के बाएं निलय से, जिसे हम लेफ्ट वेंट्रिकल कहते हैं, वहाँ से शुद्ध रक्त एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में, फिर महाधमनी से सबसे पहला शाखा निकलता है कोरोनरी धमनी, जो हमारे हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाता है। उसके बाद बहुत सारे शाखाएं निकलती हैं जो समस्त शरीर को रक्त पहुंचाती हैं। तो यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, फिटनेस किसी व्यक्ति के शरीर के विभिन्न तंत्रों की कार्यात्मक क्षमताओं में संबंधित है। Fitness refers to the functional abilities of various system of the person of body. दोस्तों जहाँ पे फंक्शनल एबिलिटीज आपकी बात करें फंक्शंस की, वहाँ फिजियोलॉजी होता है, जहाँ स्ट्रक्चर की बात करें वहाँ एनाटॉमी होता है। तो यहाँ पे फंक्शन यानी कार्यात्मक क्षमताओं की बात कर रहा है, तो किस प्रकार की फिटनेस की बात कर रहा है, दैहिक फिटनेस यानी कि फिजियोलॉजिकल फिटनेस। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिजियोलॉजिकल यानी हिंदी में इसको दैहिक कहेंगे, इंग्लिश में फिजियोलॉजिकल कहेंगे। जैसे कि बॉडी हमारा अंदर जो ऑर्गन्स होते हैं कैसे कार्य करते हैं उसका अध्ययन किया जाता है फंक्शंस का फिजियोलॉजी के अंदर क्रिया विज्ञान में, और हमारे बॉडी स्ट्रक्चर जो होता है, ढांचा जो होता है, उसका अध्ययन हम एनाटॉमी में करते हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्न में से कौन सा इवेंट डेकाथलॉन में सम्मिलित नहीं है? Which of the following event is not include in decathlon. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं डेकाथलॉन जो होता है वह पुरुषों के लिए होता है, दस इवेंट्स होते हैं, दो दिन में संपन्न होता है, प्रत्येक दिन पांच इवेंट्स होते हैं। पहले दिन लंबी सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, शॉर्ट पुट, ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़ होता है, यानी कि सौ मीटर दौड़ इसमें है, लंबी कूद भी है। और दूसरे दिन 110 मीटर बाधा दौड़, discus throw, pole vault, javelin throw, 1500 metre दौड़ होता है। तो यहाँ पे जेवलिन थ्रो भी होता है, बट यहाँ पे 800 मीटर दौड़ नहीं होता है, क्योंकि 800 मीटर दौड़ जो है वो हेप्टाथलॉन में होता है। याद रखिएगा 800 मीटर दौड़ हेप्टाथलॉन की दूसरे दिन की अंतिम प्रतियोगिता होती है। इन चारों के बारे में डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन एंड ट्राइथलॉन के बारे में जानने के लिए एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए, वहाँ आप अच्छे से इसको ट्रिक के साथ समझिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि हाफ स्टेप एवं जंप इवेंट अन्य किस नाम से जाना जाता है। दोस्तों हाफ फिर स्टेप फिर जंप किया जाता है, तीन स्टेप किया जाता है, इसलिए इसको ट्रिपल जंप कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, थ्री कूद यानी कि ट्रिपल जंप। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, कक्षा दो के बच्चों को पीटी सिखाने के लिए कौन सी शिक्षण पद्धति उपयुक्त होगी? तो which training method would be suitable for technique PT to class two children. तो क्लास टू के चिल्ड्रेन जो बच्चे होते हैं वो देखकर किसी चीज़ को अनुकरण करके सीखते हैं, तो इसलिए यहाँ पे अनुकरण विधि आपका इमिटेशन मेथड आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो कौशल सीखने की सबसे गहनतम विधि है, जो एक क्वेश्चन आपका उत्तराखंड एलटी में आया हुआ है बट आंसर की में गलत दिया है, तो वहाँ पे जो आपका प्रदर्शन अनुकरण विधि आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ छोटे बच्चे देख कर सीखते हैं, तो यहाँ पे अनुकरण विधि इमिटेशन मेथड आपका राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्न में से कौन ओलंपिक खेल के पदक विजेताओं में सम्मिलित नहीं है? Who among the following is not include in the medal winners of Olympic Games? तो दोस्तों यहाँ पे लिएंडर पेस को आप जानते हैं। लिएंडर पेस जो है उन्नीस सौ छियानवे अटलांटा ओलंपिक में टेनिस में कहाँ से पदक जीते थे? कौन सा पदक, कहाँ से पदक? यानी कि ये भी आपका ओलंपिक विजेताओं में सम्मिलित हैं। कर्णम मल्लेश्वरी को आप जानते हैं, ये भारोत्तोलन में जो आंध्र प्रदेश की हैं, 2000 सिडनी ओलंपिक में कहाँ से पदक जीती थी? भारत की प्रथम महिला पदक विजेता बनी थी। तो ये भी आपका ओलंपिक में पदक विजेता हैं। अभिनव बिंद्रा को आप जानते हैं, जो 2008 में 10 मीटर एयर राइफल में निशानेबाजी में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। किसी व्यक्तिगत स्पर्धा में प्रथम स्वर्ण पदक जीतने वाले हैं अभिनव बिंद्रा, तो ये भी हैं। बट मिल्खा सिंह जो है वह नहीं है ओलंपिक पदक विजेताओं में, क्योंकि मिल्खा सिंह 1960 रोम ओलंपिक में चौथा स्थान प्राप्त किए थे 400 मीटर एंड 400 मीटर दौड़ में पैंतालीस दशमलव छः जीरो सेकेंड में। इसको पहले जॉर्ज रोडन जमैका के चौवालीस दशमलव नौ सेकेंड में जीते थे। तो इन्होंने क्वालिफाई बस किया था, चौथा स्थान प्राप्त किया था मिल्खा सिंह। मेडल कोई प्राप्त नहीं किया है, इसलिए मेडल में इनका स्थान नहीं है ओलंपिक में। मिल्खा सिंह का नाम है उन्नीस सौ अंठावन में एशियाड खेल में दो सौ एंड चार सौ मीटर में स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। और मिल्खा सिंह ने राष्ट्रमंडल खेलों में उन्नीस सौ अंठावन में चार सौ मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। अमेरिका ने मिल्खा सिंह को हेजर अवार्ड से भी नवाजा था। यानी ओलंपिक में इन्होंने कोई पदक नहीं जीता है, याद रखिएगा, नहीं पीटी उषा न तो मिल्खा सिंह। ठीक है, उन्होंने एशियाई गेम और राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्न में से कौन ग्लाइडिंग ज्वाइंट का उदाहरण है? Which of the following is an example of gliding joint? तो दोस्तों जैसा कि ये चल संधि यानी कि मूवेबल ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पे जो रिस्ट ज्वाइंट होगा आपका, ये दो तल में गति होता हो रहा है यहाँ पे हमारी कलाई की ज्वाइंट, तो इसमें आपका कॉन्डिलर ज्वाइंट होगा, इसलिए आपका ये गलत, गलत होगा। यहाँ पे एल्बो ज्वाइंट जो होगा, एल्बो ज्वाइंट, नी ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़, जिसमें एक तल में गति होता है यानी यूनिएक्सियल ज्वाइंट होता है, जिस प्रकार दरवाजा एक तरफ खुलता है, इसलिए यह हिंज ज्वाइंट के अंतर्गत आ जाएगा, तो ये भी नहीं होगा। Hip joint and shoulder joint, ये दोनों चा-, हर चारों दिशाओं में गति करती हैं, इसलिए ये बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट के अंतर्गत आता है, तो ये भी नहीं होगा। यानी कि कार्पस और टार्सस ज्वाइंट जो एक हड्डी दूसरे हड्डी पर सरकती हैं उसे हम ग्लाइडिंग ज्वाइंट कहते हैं। तो यहाँ पे कार्पस और टार्सस ज्वाइंट आपका option number B right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, बैडमिंटन खेल में कौन सा नियम लागू है? Which rule is applicable in badminton? तो बैडमिंटन में दोस्तों डबल मैच में टीम एक सर्विस करती है, ठीक है, डबल मैच में टीम एक सर्विस करती है, यह नियम लागू होता है। क्वेश्चन नंबर तीस है कि खेल मैदान में एथलीट के हृदय की धड़कन की दर जानने के लिए किस उपकरण का प्रयोग होता है? Which instrument is use to measure the heart rate and athlete in a sport field? तो दोस्तों इसमें खेल मैदान में एथलीट के हृदय धड़कन की दर जानने के लिए रेडियो टेलीमेट्री का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? रेडियो टेलीमेट्री का। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, कोहनी की संधि को मोड़ने और विस्तार करने में कौन सी मांसपेशी सहायक होती है? Which muscles help in flexion extension of elbow joint? तो फ्लेक्शन एक्सटेंशन करने में एल्बो ज्वाइंट को कौन सी मसल्स फ्लेक्शन करने में हमारा बाइसेप्स मसल और एक्सटेंशन में फैलाने में हमारा ट्राइसेप्स मसल्स कार्य करती है। तो यहाँ पे बाइसेप्स और ट्राइसेप्स मसल्स आपका बाँह की राइट आंसर होगा option number C. Question number बत्तीस है, लड़कियों की वृद्धि सर्वाधिक तीव्रता से होती है लड़कों की अपेक्षा। Girls growth fast, fastest in which age group as compare to boys? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जीवन के प्रारंभिक चार वर्षों तक लड़कों की लड़कों लड़की तथा लड़कों की वृद्धि समान होती है प्रारंभिक चार वर्षों तक। फिर चार से बारह वर्ष के मध्य लड़कों की शारीरिक वृद्धि लड़कियों की अपेक्षा अधिक होती है। उसके बाद बारह से चौदह वर्ष तक लड़कियों की शारीरिक वृद्धि विकास लड़कों की अपेक्षा अधिक होती है बारह से चौदह वर्ष तक। तो यहाँ पे प्रश्न के अकॉर्डिंग जो है बारह से चौदह नहीं दिया है तो तेरह से उन्नीस आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number तैंतीस है, निम्नलिखित प्रक्रिया कार्यक्रमों में कौन सा कार्यक्रम बालक और बालिकाओं के शिविर का अत्यंत आवश्यक है, अंग है? तो दोस्तों शिविर में कैंप फायर जो है अत्यंत आवश्यक है। कैंप फायर एक धर्मनिरपेक्ष सह शिक्षा समावेशी युवा विकास संगठन है। कैंप फायर लड़कियों के लिए अमेरिका का पहला ग्रैंड गैर सांप्रदायिक बहुसांस्कृतिक संगठन था। इसका उद्देश्य युवाओं की बाह्य गतिविधियों पर जोर देकर उनका मानसिक एवं शारीरिक विकास करना था। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का तैंतीस क्वेश्चंस। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए। जिस भी क्वेश्चन का आंसर गलत होगा हम सब मिलकर उसे सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए जिससे अन्य लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।